अमेरिका में जब बच्चों की आईसाइट वीक हो जाती है और उन्हें कम दिखाई देता है तो उनकी मॉम उनके लिए मार्केट से जाकर स्पेक्स ले आती हैं। जिसके बाद बच्चे को स्टडी करने में प्रॉब्लम नहीं होती है। जापान में जब बच्चे की आईसाइट वीक हो जाती है और उसे कम दिखाई देता है तो उसकी मम्मा उसकी आंखों में आइस ड्रॉप डाल देती हैं, जिससे बच्चे की आंखें ठीक हो जाती हैं। और हमारे यहाँ।
हाँ? मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा माँ। माँ मुझे सब दिखाई दे रहा है।